खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
तो अब आपको समझा देते हैं कि आखिर तीन तलाक बिल में ऐसा क्या है कि लगातार विपक्षी पार्टियां इसका विरोध कर रही हैं। एक बार में तीन तलाक कहना अपराध होगा। सरकार इसी बिल पर चर्चा चाहती है और इसको पास कराना चाहती है। अधिकतम तीन साल की सजा और जुर्माने का प्रावधान है और इसी धारा का विरोध कर रहे हैं विपक्षी पार्टियां। पुलिस बिना वारंट के गिरफ्तारी कर सकती है। लगातार मुस्लिम जो संगठन है वो भी विरोध कर रहे हैं इसी बिल का। संज्ञेय अपराध में बिना वारंट के गिरफ्तारी होगी। तो तीन तलाक बिल में क्या क्या है वो आपको समझा रहे हैं। जो पांचवा पॉइंट है, पीड़ित के एफआईआर दर्ज कराने पर संज्ञेय अपराध ये होगा। आरोपी को पुलिस जमानत नहीं दे पाएगी, जो जमानत है वो कोर्ट से ही मिलेगी। तो तीन तलाक बिल में क्या है, मजिस्ट्रेट पत्नी का पक्ष जानने के बाद जमानत दे सकते हैं। तो कोर्ट से ही सीधी जमानत मिलेगी, पुलिस के पास पावर्स नहीं होंगी जमानत देने की। मजिस्ट्रेट को सुलह कराकर शादी बरकरार रखने का भी अधिकार होगा, यानी आपसी मशवरे और आपसी सुलह से रिश्ते को बचाया जा सकता है। फैसला होने तक बच्चा मां के संरक्षण में ही रहेगा। आरोपी को पत्नी बच्चे का गुजारा भत्ता देना होगा। और अभी तक क्या क्या हुआ है, 22 अगस्त 2017 को सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल तलाक को असंवैधानिक करार दिया था। 28 दिसंबर को सरकार ट्रिपल तलाक के खिलाफ बिल लेकर आई। 2017 में यह बिल पेश किया गया। लोकसभा में तीन तलाक बिल पास भी हो गया 28 दिसंबर 2017 को। 3 जनवरी 2018 को तीन तलाक बिल राज्यसभा में पेश किया गया, लेकिन पास नहीं हो पाया। बहुमत का आंकड़ा सरकार के पास था नहीं और उसी के चलते हर बार ये बिल अटक जा रहा है। लेकिन सरकार ने अपनी प्रतिबद्धता दिखाई हुई है और आज फिर पेश करने जा रही है। कैबिनेट ने तीन तलाक बिल को मंजूरी दी 12 जून 2019 को। आज लोकसभा में तीसरी बार ये तीन तलाक बिल पेश होने जा रहा है। तो अध्यादेश भी तीन बार लाया गया, लोकसभा में तीन बार, राज्यसभा में एक बार। तीन तलाक बिल को पास कराने में लगी हुई है मोदी सरकार, लेकिन विपक्षी पार्टियां लगातार रोड़ा अटका रही हैं, उनकी अपनी शिकायतें हैं। मुस्लिम संगठन जो है वो भी विरोध में है सरकार के और उनका कहना है कि उनसे मशवरा नहीं किया गया, ये उनके धर्म का मामला है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने ये साफ कर दिया है कि तीन तलाक बिल सबसे बड़ी प्रायोरिटी है सरकार की। और पक्ष में कौन सी पार्टियां हैं, ग्राफिक्स के जरिए हम आपको बताते हैं। बीजेपी, शिवसेना, अकाली दल, एलजेपी, अपना दल, यानी कि आप कह सकते हैं कि एनडीए के जो भी जितने सहयोगी दल हैं वो सब पक्ष में हैं। विरोध में कांग्रेस बहुत जोर शोर से आवाज उठा रही है। NCP, SP, TMC, JDU, AIMIM, DMK और पीडीपी, ये सभी पार्टियां विरोध में हैं। और क्योंकि राज्यसभा में सरकार के पास आंकड़ा मौजूद नहीं है और इसी के चलते ये बिल पास नहीं हो पा रहा है।